ओम स्री गनिशाय नमदूस्तू एश्टो समाधान यूट्योग चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं। दोस्तू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। 9 जुलाई सनिवार के रासी फल के बारे में की यह दिन मीन रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं। जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें। दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट हैं। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल सस्क्राइब करें। साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नेने वीडियो कहुंश सकें। चली दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा मीन राशी वालों के लिए सनिवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पोजिटिव रहने वाला हैं। दोस्तों जीवन साती से आज आपको शहुग प्राप्त हो सकता है परन्तु उसके लिए संबंध मदूर बनाए रखना बहतर रहेगा व्यवसाय के दरश्टी से आज आपको अच्छा लाब प्राप्त होने की संभावना बन रही हैं। इसलिए यदि आप कार्रे व्यवसाय से जुड़े हैं तो उसे आज बहतर दिशा देने का प्रत्न करें। प्रत्राप्त हो सकते हैं जिससे उनकी लंबे समय से प्रतिक्षित उच्छ सिक्षा की कामना पूरी हो सकती हैं। दोस्तों कार्रे चेत्र से जुड़े लोगों को भी आने वाले समय में पदुन्नती के रास्ते खुलेंगे और आपको ने ने विचार आएंगे। जिन्हें अपना कर आप कार्रे इस्थल पर भी अच्छा प्रदसन कर पाएंगे। आप अचल संपत्ती प्राप्ती के लिए भी निवेस कर सकते हैं तो आपको लाब प्रद हो सकता है। कामकाज से संबंदित किसी मित्र से भी संबंद अच्छे हो सकते हैं। जिन्हें दोस्तो आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। परिवारिक जीवन में उल्लास में वातावर्न रहेगा। सुब समाचार मिलने से तथा प्रवास होने के कारण मन काफी प्रफुलित रहेगा। मित्रों से सैयोग मिल सकता है। यदि आप घर-परिवार के साथ किसी कार्रे को करने के प्रतन करते हैं तो वह भी आज सफल हो सकता है। जिससे आपका मन बहुत दिप्रसन रहेगा। दोस्तों कुछ लोगों का अपने परिवार से अलगाव हो सकता है। इसके अतिरिक्त आप अपने करेचित्र में व्यस्त होने के कारण तथा जीवन के अन्य पहलूँ पर अधिक समय देने के कारण अपने परिवार को अधिक समय नहीं दे पाएंगे जिसकी कमी आपके परीज में आपको परिसानियों का सामना करना पड़ सकता है कार्य सफलता के लिए आपको द्रण इक्षा सक्ती और मनोवल की आवशकता होगी साथी साथ आप अपने वित्य प्रबंदन के प्रती काफी सचित रहेंगे फिर भी आपके खर्च और बचत के बीच उतार चड़ाव की इ रह सकती है इसे बहतर बनाने के लिए आपको उत्तम वित्य प्रबंद पहले से ही तैयार करना चाहिए ताकि प्रती कूल समय में परिसानियों से बचा जा सके यदा कदा अनावशक बातों को लेकर घर में कहां सुनी हो सकती है माता का शयोग तथा सुक प्राप्त आपको हो सकता है परन्तु पिता के सैयोग और सुक को लेकर सस्पेंस हो सकता है साथी साथ कारे छेतर में भी काम के अधिकता रहेगी और कारे सपलता के लिए आज आपको कड़ी मेहनत करने पड़ेगी परदोर के बावजूद कारों में अफेक्चित सपलता नहीं मिलने से मन वेथि सेयम रखे अन्यता बेवजा विवाद में फस सकते हैं थोड़ा साफ धन रहें दोस्तो अब बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ के से रहने वाली हैं दोस्तो आज आप कहीं गूमने फिरने के लिए आफर कर सकते हैं तब ही आपके प्रेम जीवन में विरत्दी होग और प्यार के साथ साथ हर तरह के सैयोग की संभावना उत्पन हो सकती हैं एक दूसरे के कामकाज को लेकर भी आज सैयोग हो सकता है जया दोस्तो आज आप अपने प्रेम जीवन का कून रूप से आनंद लेंगे और अपने प्रेतम को स्पेसल फील करेंगे इस से आपके प् आपके काफिया नुकूल रहने वाली हैं परनतु आप अपने प्रेमी प्रेमिका के ऊपर पूर्ण विस्वास रखते हुए एक दूसरे के साथ समय बिताने का आज प्रेतन करें साथ साथ यदि आप किसी को प्यार करते हैं और उसे पता ही नहीं तो ऐसे में एक दूसरे को समझना और एक दूसरे को समझाना आवशक है यदि आप पहले से ही किसी को प्यार करते हैं तो आप उनको प्रपोज कर सकते हैं आज का दिन आप के लिए बहुती लकी सावित होने वाला है दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वैवसाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो आज ग्रहों की इस्तिती आपके अनुकूल रहने से आर्थिक लाब और नौकरी में तरक्की के योग बन रहे हैं कारो बार आज अच्छा चलेगा और कारों में आज आज आपको अच्छी सपलता मिलने से धन लाब के इस्तिती रहेगी विध्यरतियों के लिए विए समय आज का काफी अच्छा रहेगा दोस्तो साथी साथ आज आप प्रॉपर्टी में भी निवेस कर सकते हैं जो आपके लिए भविस्ते में आगे चलकर काफी लाब दाएक साबित होगा या दोस्तो धन के लेंदेन के लिए भी आज का समय आपके लिए बहुती अच्छा साबित होने वाला है दोस्तो कारे छित्र में आपके अनुकूल वाता वरन रहेगा हाला कि कारे भार की भी अधिकता रहेगी लेकिन कारों में सपलता मिलने से धनलाब की भी काफी अच्छी स्थिती रहेगी नौकरी में भी तरक्की के योग आपके लिए बन रहे हैं जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला है दोस्तों आज आपको अपने स्वास्थ का भी विशे सुलूप से ध्यान रखना होगा क्योंकि अत्यादिक सोचने और चिंताओं के कारण आपका स्वास्थ बिगड़ सकता है साथ साथ पेट से संबंदित समस्याएं अधिक परिशान आपको कर सकती है इसलिए आज आप नेगटिव विचारों से दूर रहें सोचने समझने में आप समय अपना व्यर्थ ना करें और साथ साथ अपने खान पान पर भी आज आप विशे सुलूप से ध्यान दें साथ साथ दोस्तों अपने स्वास्थ को और भी अच्छा रखने के लिए आप रूजाना योग करें वयाम करें सुस्त रहें दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशे सुपाय क्या है दोस्तों आज आप इशनान आदिश निर्वत्र होने के बाद अपनी लंबाई के अनुसार काला धागा लें और आप इस काले धागे को एक नारियल पर लपेट लें इसके बाद आप इसकी पूजा करें और उसके बाद आप इस एक नारियल को भगवान शनिदेव को इस मनन करते हुए बहते उजल में प्राहित कर दें और साथ इसाथ अपनी मनों काम नए मांगे जा दोस्तो ऐसा करने से भगवान शनिदेव बहुत जल्द प्रसन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो विए आपके जीवन में परिशानिय चल रही है समस्त परिशानियों का ंंत करेंगे और आपको ऐसा करने से जल्दी ही सुब फालो की प्राप्ती होंगी और आपके सभी कारणे बहुत याशनी से भगवान शनीदेव के असिरवाद से बंते चले जाएंगे दोस्तों भगवान शनीदेव का असिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंस बोक्स में जै सनिदे ववस्च लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद